आज हम बनाएंगे chocolate syrup जिसे आप बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है zoya और आज हम घर पे बना रहे हैं बहुत ही आसान और कम इंग्रेडिएंट्स के साथ chocolate syrup. तो चलें फिर रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम शामिल करेंगे आधा कप cocoa powder, कोई भी ब्रांड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और एक कप चीनी। चीनी पिसी हुई हो या साबित हो दोनों चलेगी। Cocoa powder और चीनी को हम हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें शामिल करेंगे एक कप पानी। आपने पानी आहिस्ता आहिस्ता शामिल करना है। अभी यहाँ पर आपने चूल्हे पर नहीं चढ़ाना, पहले अच्छे से इसका बैटर बन जाएगा, लम्स फ्री, बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। उसके बाद अब हम इसे चूल्हे पर चढ़ा देंगे और बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको कुक करना स्टार्ट करते हैं। जब तक cocoa powder और चीनी का मिक्सचर अच्छे से कुक हो रहा है, उसके दौरान अब हम आधा कप पानी और इसमें हमने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर के मिक्स कर लेने हैं। साथ साथ हम इस मिक्सचर को भी हिलाते रहेंगे। और इसके बाद अब हमने जो कॉर्नफ्लावर पानी में मिक्स किया है उसको हमने अच्छे से मिक्स करके साइड पर रेडी करके रखना है, क्योंकि जैसे ही ये थोड़ा सा मज़ीद कुक होगा तो हमने इसमें शामिल कर देना है। अब यहाँ पर आपने एक बात नोट कर लेनी है कि ये मिक्सचर अभी बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं हुआ है। आपने इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। कॉर्नफ्लावर जब हमने डालना है तो इसको हल्का सा पतला होना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं जैसे ही कॉर्नफ्लावर इसमें डलेगा तो हल्का सा गाढ़ापन आ जाएगा। तो अभी ये थोड़ा सा पतला है तो हमने इसमें कॉर्नफ्लावर शामिल कर दिया है। कॉर्नफ्लावर में भी हमने पानी इसलिए थोड़ा ज़्यादा रखा है ताकि ये आहिस्ता आहिस्ता कुक हो सके और इसमें जो कच्चापन है कॉर्नफ्लावर का वो बिल्कुल भी ना आए। अब यहाँ पर भी हमने आंच को धीमा रखा हुआ है और अब हमने इसको तब तक कुक करना है जब तक ये हल्का सा गाढ़ा नहीं हो जाता। हल्का सा गाढ़ा इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जब कोई बैटर गर्म होता है तो वो लगता है कि थोड़ा सा पतला है, लेकिन जैसे ही ठंडा होगा तो ये मज़ीद गाढ़ा हो जाएगा। और यहाँ पर मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है। अब इसे मुसलसल मैंने पाँच से दस मिनट तक इसको हिलाते रहना है और इसी तरह से मैंने इसे ठंडा कर लेना है ताकि इसका जो क्रीमी टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छी तरह से निकल कर आए। यहाँ पर मैंने चंद ड्रॉप्स वनीला एसेंस के शामिल किए हैं, इससे इसमें खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी। आप चाहें तो शामिल कर सकते हैं, वरना इसकी जगह chocolate एसेंस या कुछ ना भी शामिल करें तब भी ये chocolate syrup बहुत ही मज़े का रेडी हुआ था। यहाँ पर मैंने इसको कंप्लीट ठंडा कर लिया है। चलें अब इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यहाँ पर chocolate syrup है हमारा तैयार। उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं इंशाल्लाह इस तरह की मज़ीद रेसिपीज़ आपके लिए लेकर आती रहूँगी। आज के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।